हेलो दोस्तों लेंडियर उसमें आप लोग का स्वागत है फाइनली दोस्तों वीवो ने इंडिया में अपने Z1 Pro को जिवो लॉंच कर दिया है और दोस्तों ये आपको तीन अलग अलग वेरियंट्स में मिलते हैं जो बेस वेरियंडियो आपको 4GB कि रहा है उसके बाद 664 है फिर आपको 6128 भी मिलता है वैसे स्क्रीन के ओपर मैं आपको इसकी प्राइस दिखा रहा हूँ और डिस्क्रिप्शन कमेंट के अंदर भी मैं आपको अपडेट कर दूगा वैसे यहां पर दोस्तों वीवो का जो Z1 Pro इसमें आपको वैसे काफिस सार यूनीक फीचर मिलते ह पर इसमें अपको इं डिस्कोष चायजर भी बोक्स में मिलता है प्लस आपको यहां पर Qualcomm Snapdragon 712 के वाला प्रोसेसर मिलता है यह निटिया का पहला फोन है जो आपको इस वाले प्रोसेसर के साथ मकुलते है लेकिन इसके खूबी यह है दोस्तों कि इसमें आपको dedicated PUBG features मिलते है जी हाँ आपको game assistant का feature मिलता है जब आप PUBG खेलते हैं तो उस feature के दुआरा आप बहुत सारे चीज़े जो उसमें कर सकते हैं आपको PUBG में खिलने के लिए और ज्यादा मदद करता है उसके अलब आपको triple rear facing camera भी मिलता है साथ में super wide angle आपको sensor भी देखने को मिलता है तो यह सारे इसके unique features है दोस्तों आपको इस phone में देखने को मिलते हैं और उपर देखेंगे सारे highlighting features इसकी mentioned की गई है और अगर मैं इसको open करने से पहले इसकी specs की बात करता हूँ तो आप लोगों यहाँ पर 6.53 इंच की एक ultra full video display मिलती है और एक IPS display आपको इहाँ पर देखने को मिलती है primary camera जो आपको 16 megapixel का मिलता है F1.78 का आपको aperture मिलता है उसके लब आपको 8 megapixel का super wide angle sensor मिलता है जो अच्छी बात है और आपको 2 megapixel का depth sensor भी देखने को मिलता है 5000 image के आपको battery मिलती है और 18 watt का आपको fast charger भी मिलता है जो dual engine fast charging technology के साथ मिलता है प्लस आपको Qualcomm Snapdragon 712 वरा processor मिलता है यह Octagore का processor है और हमें पता है यह जो processor है दोस्तों यह बहुत ही powerful है इसमें आप कोई भी high end games के लो यह आपको बिल्कुल भी निराश्ट नहीं करेगा तो यह है दोस्तों इसके कुछ specs और अभी फड़ावट से यहाँ बॉक्स को open करते हैं तो यहाँ पर सबसे लगर आप देखते हैं हमें हमारे कुछ documentation और एक back case आपको मिलता है तो अच्छी बात है कि आपको जो back cover काफी glossy तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और उसके आपको design मिलती है काफी premium आपको design देखने को मिल जाती है तो design के मामले में आपको problem नोगी वैसे दोस्तों यह आपको 201 grams का मिलता है और 8.8 mm की आपको thickness पर मिलता है तो यह भी आपको कुछ तरगे का मिल जाता है उसके लब अगर मैं box content की बात करते हो आपको micro USB cable मिलते इस तर यह box content फड़ा वट से हमारे phone की तरफ तो यहां पर अगर मैं physical overview की बात करूं तो नीचे देखिए आपको 3.5 mm audio check मिलता है आपको mic hole, micro USB port और आपको speaker open मिलता है, right में आपको power button, volume up and down की की मिलती है, left side में आपको यहां पर SIM tray मिलता है जहां पर अच्छी बात है कि आपको dedicated microSD card का slot भी देखने को मिलता है, नीचे देखिए आपको smart key मिलता है, जी हां आपको smart key मिलता है, इसको आप press करेंगे, तो google assistant वगरा को आप toggle कर सकते है, उसके अलावा ओपर यहां पर आपको कुछ नहीं मिलता है, और PC की तरफ देखिए तो triple camera की placement आपको कुछ इस तरगी मिलती तो यहां पर दोस्तों आप देखिए अपने phone को boot का लिया है, और सबसे पहले अगर आप display देखते हो तो आपको काफी बढ़िया मिलता है, और अच्छी बात है कि यह एक IPS display है, और आप देखिए सामने आपको in display camera भी यहां पर जो देखने को मिलता है, और जो screen to body issue यहां पर जो कस्टमाइज कर सकते हैं, और fingerprint scanner, face unlock दोनों मिल जाता है, तो fingerprint scanner मिने setup किया था, आप देखिए मैं touch करता हूँ, और open हो जाता है, फिर से एक बार दिखाता हूँ, मैं touch करता हूँ, open होता है, एक बार और दिखाता हूँ, touch करता हूँ, बहुत ही fast है, और face unlock की बा है, और वो ही यहां पर game assistant का, और especially यहां पर आप जब PUBG खेलेंगे न, तो आपके PUBG की gameplay को और भी यहां पर enhance करतेगा, वैसे दोस्तों आपको game cube version 5 मिलता है, उसके अंदर आपको game assistant मिलता है, और यहां पर अगर आप देखते हैं, आपको कितने कमाल के features यहां पर जो देखने क करना चाहते हैं, तो एक छोटे से window में आपके सामने open हो जाता है, और फिर आप एक साथ में game भी खिल सकते हैं, और उसमें दुसरा भी काम यहां पर कर सकते हैं, उसके लावा आपको accidental touches का option मिलता है, आपको AI button को disable करना है, accidentally press ना हो, या फिर आपको three finger swipe disable करना है, तो वो आप यहां पर आकी कर सकते हैं, आपको यहां पर 4D game vibration का support मिलता है, game countdown मिलता है, उसके अलावा यहां पर आपको notification, background, यह वो सारे चीज़े को block करने मिल जाती है, बहुत सारे features मिलते हैं, उसके अलावा यहां पर दोस्तों, finally अगर हम बात करते हैं, इसके camera की, जो आप देख सकते और दोस्तों, अगर मैं conclusion की बात करता हूँ, तो यह जो phone है बहुत ही value for money है, आपको बढ़िया से display मिलती है, 5000 image की battery है, fast charger भी आपको 80W का, triple camera है, 32 Megapixel की selfie है, और साथ में आपको snapdragon 712 वाला processor मिलता है, तो gameplay भी आपका वैसे काफी बढ़िया होना वाला है, वैसे आपका क्या खायल है, इस phone के बारे में, आप मुझे जरू से comment करके बता सकते हैं, इतना ही है दोस्तों वीडियो के अंदर, अगर आपको यह वीडियो पसना है, तो आप जरू से वीडियो के लाइक करिए, मैं future में बहुत unboxings और reviews आप लोग के लिए लाता हूँगा, मिलते हैं आप से अगलेव दोमेक नाप कर साओ, तिल दू यह वीडियो का साओ, तो ए औरलो मुझे आप लोग कसा यह वीडियो का साओ, तिल दून वीडिया दागिग डियो इखटाओ, ग्या दागिए रोग के लुद ऑख़ाड़ू स्तू »